हिमाचल प्रदेश कैबिनेट की बैठक में 5 जनवरी तक चार जिलों में नाइट कर्फ्यू जारी रखने का निर्णय लिया है। हिमाचल प्रदेश में बढ़ते कोरोना के मामलों को देखते हुए सरकार ने कर्फ्यू बढ़ाने का निर्णय लिया है। हिमाचल के सरकारी कार्यालय में पाँच दिन का वीक ही होगा। शनिवार को वर्क फ्रॉम होम होगा। इस माह सरकार के तीन साल पूरे हो रहे हैं, लेकिन जश्न भी अब वर्चुअल ही होगा, क्योंकि पाँच जनवरी तक सभी तरह के समारोहों में पचास लोगों की संख्या सीमित की गई है। हालाँकि जनप्रतिनिधियों को अब पचास लोगों की संख्या के साथ कार्यक्रम करने की इजाज़त रहेगी।
माननीय मुख्यमंत्री ठाकुर जयराम जी की अध्यक्षता में संपन्न हुई, जिसमें कोविड 19 को लेकर के हेल्थ सेक्रेटरी द्वारा प्रेजेंटेशन दी गई। और उस प्रेजेंटेशन के बाद मंत्रिमंडल ने निर्णय लिया है कि जो एसओपीज रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी, उसमें कुछ अमेंडमेंट्स के बाद सभी रिस्ट्रिक्शंस पाँच जनवरी तक लागू रहेंगी। केवल मात्र जो रिस्ट्रिक्शन मुख्यमंत्री, मंत्री और विधायकों के एक्चुअल प्रोग्राम में जाने पर लगाई गई थी कि वो वर्चुअली करेंगे, उसमें परिवर्तन सिर्फ ये किया है कि वो वर्चुअल प्रोग्राम, एक्चुअल प्रोग्राम कर सकते हैं, लेकिन संख्या पचास ही रहेगी और उसमें पूरा सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क इत्यादि जो है वो उसके साथ ही वो वर्चुअल प्रोग्राम हो सकेगा। यानी अगर कोई शिलान्यास करना है अथवा उद्घाटन करना है, कोई बातचीत करनी है, तो उसमें पचास से ज़्यादा लोग नहीं होंगे और वो वर्चुअली उसे प्रोग्राम को कर सकेंगे। जो M L S, M Ps, ministers और चीफ मिनिस्टर के ऊपर अभी तक रिस्ट्रिक्शन थी, उसमें इतना परिवर्तन किया गया है। बाकी सभी restrictions as it is including night curfew जो है वो जारी रहेंगी। शिमला, नालागढ़, टांडा और नेर चौक में मेक शिफ्ट हॉस्पिटल्स बनाए जा रहे हैं।
जो एक करोड़ सैंतीस लाख से शिमला, दो करोड़ छत्तीस लाख से नालागढ़, तीन करोड़ चवालीस लाख से टांडा और छः करोड़ ग्यारह लाख से नेर चौक का जो मेक शिफ्ट हॉस्पिटल बन रहे हैं, उनको प्रारंभ करने की ex post facto permission cabinet ने दे दी है। वो जैसे तैयार होंगे, ऑपरेशनलाइज जो है वो हो जाएंगे। और इसके लिए 50 प्रतिशत पैसा C S R C S I R और सी बी आर आई रुड़की के द्वारा जो है वो एडवांस मिल गया है।
पीएलटीवी के लिए शिमला से पुष्पेंद्र की रिपोर्ट।